Student Studio में आगे बनने से पहले एक important चीज़, please comment section में मुझे बताओ कि आप boards में कितने percentage expect कर रहे हो, ठीके, जितने भी होंगे, 50, 68, 70, जितने भी आप expect कर रहे होंगे, उनका number मुझे comment section में बताओ, और CT में कितने expect कर रहे हो percentile, उसका भी मुझे बताओ, ठीके, वहाँ से पता से अगरा डालता रहता हो, CT sale के जो तरब से जो भी notice आती हो, वहाँ पे आपको मिल जाती है, इस लिए में हम बात करेंगे, आपके, MSTCET 2024 में, जो कुछ update आई है, regarding आपके 50-50 rule के उपर, उसके उपर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले में आपको एक चीज़ बता देना चा जिसको, ठीके, दूसरी चीज़, crash course और mock test में दोनों डाल दिये, description box में, ठीके, उनके लिए आप enrolled कर सकते हो, ठीके, यह कई वही crash course है, वही mock test से, जिसे पढ़के सी, OEP, VGT, I, VALT, PICT, VIT, जिसो में, न्यूटर इडुकेटर्स के student हर साल जाते है, आप भी जाओगी, इ 30,000 question के 30,000 solution आपको मिलने चाहिए, ठीके, back to the point आते है, 50,50 rule के उपर, 50,50 rule के उपर, बहुत सारे trend चल रहे थे, Twitter पे, ठीके, तो government ने उसके उपर reply करते हुए बुला है, ठीके, बहुत सारे बच्चे से बोल रहे थे कि, sir हमारी 12th की preparation नहीं हुए, ठीके, लेकिन हमने CET के sale, जो 50% marks लेने वाली है, boards के या नहीं लेने वाली, पहले समझो, 50,50 rule क्या होता है, 50,50 rule मतलब, 50% marks आपके CET के consider होंगे, 50% marks आपके boards के consider होंगे, वो दोनों मिला के, आपका college में selection होगा, ये बोला था, उदाई सामन जी ने, बहुत दो साल पहले, ठीके, उसके उपर, last year CET sale ने same clarification दिया, जो इस साल clarification दिया है, इस साल CET sale ने clear कर दिया इस चीज़ को, ठीके, कि अभी तक हमने कोई भी notice जारी नहीं किये इस चीज़ की, ठीके, तो इस चीज़ को कभी consider नहीं करना, और ऐसा लागू नहीं होगा, इस साल at least, इस साल आपका 50-50 rule लागू नहीं होन के दोरान, ऐसा कुछ नहीं, boards की weightage 0 है आपके selection के लिए, लेकिन eligibility criteria same है, अगर आप open categories के हो, तो आपको 50% marks PCM में लगेंगे, अगर आप PCB के student हो, तो PCB में 50% marks लगेंगे, ठीके, ये criteria आभी भी follow होगा, अगर आप OPC, SC, ST के हो, तो आपको 45% निंतीनों समसेक में लाना होग ठीके, clear है, eligibility criteria, 50-50 rule के उपर clear है, next video में मैं आपको बताऊँगा, safe score, chemistry CT में safe score कितना होगा, ठीके, उतना score करने के बाद आपको एक अच्छा college मिल जाएगा, तो next video के लिए, please, comment section में मुझे पताना, ठीके, safe score लिख देना, तो मैं next video तुरान डाल दूँगा, कल सुबा आप प्यां, thank you